हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. सबसे पहले देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्वेश्चन है इस पर चर्चा होने वाली है इस वीडियो में। तो किन खनिजों को परमाणु खनिज की लिस्ट से हटाने के संबंधित विधेयक संसद में पारित हुआ है? विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप, उसमें गोल्ड मेडल जीतने वाली सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन बन गई है, जो कि भारतीय भी हैं। इसी गेम्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? केंद्रीय गृह सचिव, जिनका कार्यकाल चौथी बार बढ़ाया गया है। संसद ने Delhi Service Bill 2023 को पारित कर दिया है, तो क्या-क्या प्रावधान है इसमें? WHO ने एक रिपोर्ट जारी की है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसमें बताया गया है कि स्मोकिंग का जो प्रचलन है वो किस तरीके से कम हो रहा है और कितना कम हुआ है। टेस्ला ने भारतीय मूल के किस व्यक्ति को मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी सीएफओ नियुक्त किया है? और भी कई टॉपिक है, सब पर चर्चा करेंगे दोस्तों। शुरू करते हैं। और एक इन्फॉर्मेशन कि कल ही हम लोगों ने आठ महीने का यानी जनवरी से लेकर अगस्त तक का current affairs का वीडियो पेश किया था, लाइव हुआ था, साढ़े चार घंटे का है। आपने नहीं देखा, देखना जरूर, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैं दे दूंगा। आपके तमाम एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है current affairs टॉपिक। तो शुरू करते हैं दोस्तों। और पहला क्वेश्चन, वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप, उसमें गोल्ड मेडल जीतने वाली सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन बन गई है, जो कि भारतीय भी है? आंसर होगा अदिति स्वामी। ठीक है, अदिति स्वामी किस कैटेगरी में गोल्ड जीता उन्होंने? व्यक्तिगत कंपाउंड। तो व्यक्तिगत कंपाउंड में गोल्ड मेडल जीतने वाली सबसे कम उम्र की ये खिलाड़ी हैं, मात्र सत्रह साल की हैं ये। फोटोग्राफ ये रहा इनका। और चार अगस्त को इन्होंने जीता है और मैक्सिको की एंड्रिया को हराया। ट्वेल्थ क्लास की स्टूडेंट हैं। और इस चैंपियनशिप में वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप कहाँ हो रहा है? बर्लिन, जर्मनी में हो रहा है। उसमें शानदार रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बनते जा रहे हैं। भारत का तो एक रिकॉर्ड बना था जिसमें पहली बार इस इवेंट के इतिहास में पहली बार टीम श्रेणी में, टीम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता था भारत ने। और ये पहला गोल्ड मेडल था टीम, महिला टीम का। कौन कौन? ज्योति सुरेखा वेन्नम, अदिति स्वामी और परनीत कौर, जिसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था। लेकिन अब क्या है, अब ये अदिति वो व्यक्तिगत कंपाउंड में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता और सबसे कम उम्र की व्यक्तिगत कंपाउंड में गोल्ड मेडल जीतने वाली खिलाड़ी हो गई हैं, जो कि भारतीय हैं। ओके, शानदार बात है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उसमें भी एक नई बात है। क्वेश्चन होगा वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप यानी विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? यहाँ पर क्या बात है, पुरुष खिलाड़ी की बात हो रही है। आंसर होगा ओजस दवताले। क्या नाम है? ओजस दवताले। तो उन्होंने पोलैंड के लाकूज को हराया और ये जीता है। तो पुरुष कैटेगरी में इन्होंने पहला गोल्ड मेडल इन, इंडिया को दिलाया है।
जो वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप है उसके इतिहास का पहला, और अभी 2023 में। गेम्स कहाँ पर आयोजन हुआ है? तो बर्लिन, जर्मनी में चल रहा है वो। और जैसे जैसे नए नए अपडेट आते हैं वैसे वैसे मैं आपको Current Affairs में बताता रहूँगा। अगला क्वेश्चन थे, केंद्रीय गृह सचिव का नाम बताएं जिनका कार्यकाल सरकार ने चौथी बार बढ़ा दिया। आंसर होगा अजय कुमार भल्ला। ठीक है, अजय कुमार भल्ला, फोटोग्राफ ये रहा। ये 1984 बैच के असम मेघालय कैडर के आईएएस अधिकारी हैं। चौथी बार कार्यकाल बढ़ा है और अगर वो अगस्त 2024 तक इस पद पर रहते हैं, यानी अपना चौथा कार्यकाल पूरा करते हैं, तो देश के ऐसे दूसरे अफसर बन जाएंगे जो सबसे लंबे समय तक जिन्होंने गृह सचिव का काम किया हो। इनसे पहले 52 ईयर पहले ललन प्रसाद सिंह थे जो कि 6 ईयर तक, 6 साल तक गृह सचिव की कुर्सी पर थे। 1971 में वो रिटायर हुए थे। तो ये एक्सटेंशन पर है, एक साल का फिर से एक्सटेंशन दिया गया इनको, चौथी बार दिया गया है। तो अगर हम देखेंगे ना कि जो केंद्र सरकार का ये की पोजीशन है, जो सरकार की नीतियों, सरकार के बातों को इम्प्लीमेंट करता है, वो सब एक्सटेंशन पर है। कौन कौन? कैबिनेट सचिव राजीव गौबा, वो अगस्त 2024 तक एक्सटेंशन पर है। उन सबको रिटायर हो जाना चाहिए, तो एक्सटेंशन सरकार ने दिया हुआ। गृह सचिव अजय कुमार भल्ला अगस्त 2024 तक एक्सटेंशन पर। विदेश सचिव विनय क्वात्रा अप्रैल 2024 तक एक्सटेंशन पर है। ईडी डायरेक्टर संजय मिश्रा 15 सितंबर तक 2023 तक ये एक्सटेंशन पर है। तो कई बार तो एक्सटेंशन सरकार भी कह दिया जाता है। ओके, तो ये की पोजीशन है और इन सब कौन-कौन है ये सब तो नाम ध्यान में होना भी चाहिए आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। संसद के दोनों सदनों ने Delhi Service Bill 2023 को पारित कर दिया, तो इसमें क्या प्रावधान है? आंसर होगा इसका national capital service civil service authority का गठन। क्या है? National capital civil service authority का गठन, ये है प्रावधान इसमें। देखिए, इसके जरिए दिल्ली सरकार के अधिकार जो है वो सीमित हो जाएंगे और उपराज्यपाल उनके अधिकार बढ़ जाएंगे। तो इस बिल से national capital service civil service, national capital civil service authority बनेगी और इसी अथॉरिटी के पास क्या होगा, ये देखिए, इसी अथॉरिटी के पास अफसरों के ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार होगा। कमेटी के यानी अथॉरिटी के मुखिया तो चीफ मिनिस्टर होंगे, लेकिन इसमें मुख्य सचिव और दिल्ली के गृह सचिव भी होंगे। लेकिन फैसला बहुमत से लिया जाएगा और मुख्य सचिव और गृह सचिव दिल्ली के दोनों ही केंद्र के अधिकारी हैं, केंद्र सरकार के।
तो ऐसे में ये डर बना रहेगा कि बहुमत से फैसला होगा और जो चीफ मिनिस्टर की बातें हैं वो काटी जा सकती हैं। और एक और बात है कि इस अथॉरिटी के फैसले के बाद, कमेटी के फैसले के बाद उपराज्यपाल अंतिम फैसला करेंगे, मुहर लगाएंगे। मतलब इस कमेटी ने या इस अथॉरिटी ने जो भी फैसला लिया हो, अगर उपराज्यपाल को लगता है कि ये ठीक नहीं है तो मना कर देंगे, नहीं हम इसको नहीं मानते। तो दिल्ली उसके बारे में काफ़ी चर्चा रही है। वहाँ जो अधिकारों को लेकर केंद्र सरकार ने काफ़ी पर कतर दिए थे दिल्ली सरकार के, ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो उपराज्यपाल कर रहे थे। बाद में दिल्ली सरकार हाई कोर्ट गई थी, फिर सुप्रीम कोर्ट गई। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि संवैधानिक रूप से सारे अधिकार दिल्ली गवर्नमेंट के पास हैं, यानी मुख्यमंत्री और मंत्रियों के पास हैं। लेकिन आदेश आने के बाद सुप्रीम कोर्ट के केंद्र सरकार ने क्या किया, ऑर्डिनेंस लेकर आई केंद्र सरकार, और अब कानूनी उसको रूप दे दिया गया है पूरी तरीके से, अस्थायी रूप से, और ये काम किया गया है। मतलब दिल्ली के मुख्यमंत्री के अधिकार काफ़ी कुछ छट रहे हैं इसके ज़रिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, विनय कुमार सक्सेना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और जो भी मैं बोल रहा हूँ ना वो सब हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है। पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और एक मा-, बहुत मामूली सी रकम में आ, वन ईयर का मेंबरशिप प्लान है। इसके ज़रिए आपको 365 दिन तक अगले आपको पीडीएफ मिलता है। पिछले भी पीडीएफ कई तरह के होते हैं, वीकली मिलेगा लगातार, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली, इतने तरह के पीडीएफ होते हैं। और साथ में इतने तरह के एग्जामिनेशन टेस्ट सीरीज भी इसी मेंबरशिप के साथ है, बहुत मामूली सी रकम है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना, सारे पीडीएफ आपको कहाँ मिलेंगे, Sarkari Job News के ऐप पर। तो क्वेश्चन होगा, संसद ने खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023 पारित किया है, तो इसमें क्या प्रावधान है? आंसर होगा उपरोक्त सभी। तो क्या क्या है, 12 परमाणु खनिज थे, उसकी लिस्ट से 6 को हटा दिया गया है। ठीक है, क्लियर हो गई बात। क्यों? क्योंकि इन 6 में प्राइवेट पार्टी यानी प्राइवेट कंपनियों को भी काम करने का मौका मिले। दूसरी बात क्या है, निजी क्षेत्रों को खनिज खोज के लाइसेंस की नीलामी होगी। तीसरा, जिला खनिज फाउंडेशन का गठन होगा, स्थापना होगी, ताकि उस जिले के लोगों को भी फायदा हो सके, उसकी बात सुनी जा सके। तो न्यूज़ देख रहे हैं आप, और प्राइवेट सेक्टर को ही पुश करने के लिए कदम उठाया गया है केंद्र सरकार के द्वारा। और इस विधेयक के जरिए सरकार ने या कहें संसद ने 1957 का जो कानून था ना, खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम 1957, उसमें संशोधन किया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, फिर और डिटेल में समझ में आ जाएगा आपको। क्वेश्चन होगा, खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन विधेयक 2023 के जरिए किन खनिजों को परमाणु खनिज के लिस्ट से हटाने का प्रावधान? तो आंसर होगा इसका उपरोक्त सभी। कौन कौन से हैं? Lithium, beryllium, titanium, niobium, tantalum और जिरकोनियम। ठीक है, तो इन सब का यूज़ जो है ना वो अंतरिक्ष उद्योग, इलेक्ट्रॉनिक्स, प्रौद्योगिकी यानी IT, communication, energy sector, electric battery, इन सबको बनाने में किया जाता है। और ख़ास तौर पे जो लिथियम है ना, उसने तो कमाल कर दिया। मतलब लिथियम आयन बैटरी से आपका मोबाइल चल रहा है। तो आने वाले वक्त में ना ये सब जो चीज़ें हैं इसी पर आधारित अर्थव्यवस्था होंगी। जिससे अभी जो अर्थव्यवस्था का बेस है वह है कच्चा तेल। कच्चे तेल से हम एनर्जी प्राप्त करते हैं और फिर तमाम इंडस्ट्री और देश का विकास में काम करते हैं। तो आने वाले वक्त में कच्चे तेल का उपयोग कम होगा। क्यों? क्योंकि लोग ग्रीन एनर्जी की ओर जा रहे हैं। अभी जो ग्लोबल वार्मिंग था, अब ग्लोबल बॉइलिंग का दौर शुरू हो गया, यूनाइटेड नेशंस तो घोषणा कर ही दी है। तो ऐसे में आने वाले वक्त में, और केंद्र सरकार ने ये कमिटमेंट भी किया हुआ है दुनिया से कि 2070 तक हम शून्य शुद्ध, शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन करेंगे, यानी नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन करेंगे 2070 तक। मतलब क्या हुआ कि हम उतना ही प्रदूषण पैदा करेंगे जितना हमारे पेड़ पौधे और तमाम जो तकनीक है उसकी वजह से हम उन प्रदूषण को सोख ले रहे हों। ठीक है, तो उतना ही प्रदूषण पैदा करेंगे। तो ऐसे में जो कमिटमेंट है उसको पूरा करने और पॉल्यूशन को कम करने के लिए भी ज़रूरी है कि इन सब में, इन सब का उत्पादन और उन सबसे संबंधित उद्योग जो है ना बड़े पैमाने पर लगे। तो सरकार का ये कहना है कि इन सब चीज़ों में जब प्राइवेट कंपनियां आएंगी तो उत्पादन बहुत तेज़ी से बढ़ेगा और फिर विस्तार होगा इन सब चीज़ों का। लिथियम तो इस वक्त बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, ओके। और आपको पता होगा कि जम्मू कश्मीर में लिथियम का बहुत बड़ा भंडार इंडिया को मिला है यहाँ पर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, और पसंद आ रहा हो लाइक बटन जरूर दबा देना, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया उन सब के लिए ज़रूर कर लें। अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी WHO की रिपोर्ट आई है। रिपोर्ट का नाम क्या है? वैश्विक तंबाकू महामारी 2023। उसके अनुसार धूम्रपान यानी स्मोकिंग का प्रचलन 2007 में 22.8% था, जो कि घटकर 2021 में कितना रह गया है? आंसर होगा 17%, ठीक है, घट कर रह गया। और इस रिपोर्ट में इंडिया का भी जिक्र किया गया है, इसलिए ये रिपोर्ट भी महत्वपूर्ण है। रिपोर्ट का नाम क्या है? ये है रिपोर्ट, कवर पेज है ये, WHO report on the global tobacco epidemic 2023।
ठीक है, अब सवाल होगा आपके लिए कि WHO के किस अभियान के तहत ये रिपोर्ट जारी की गई है? तो एम पावर अभियान के तहत। एम पावर जो है ना वो 2008 में WHO ने अभियान को बनाया था और इसमें एम पावर में 6 रणनीतियां हैं और उससे संबंधित भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। पहले एम पावर को समझ लेते हैं, फिर और बात करेंगे। एम पावर में एम का मतलब है मॉनिटरिंग, यानी तंबाकू उपयोग और रोकथाम की नीतियों की निगरानी करना। पी है प्रोटेक्ट, यानी लोगों को तंबाकू के धुएं से बचाना। ओ है यानी ऑफर, तंबाकू छोड़ने के लिए सहायता प्रदान करना। डब्ल्यू यानी वार्न, तंबाकू के खतरों के बारे में चेतावनी देना। ई है इनफोर्स, यानी तंबाकू के विज्ञापन, प्रचार और प्रयोजन पर प्रतिबंध लगाना। और आर है रेज, यानी तंबाकू पर टैक्स को बढ़ाना। तो ये सब रणनीति है। तो ये सवाल हो सकता है आपके मन में या फिर आपके एग्जामिनेशन में कि ये एम पावर किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की पहल है, तो वह है WHO. दूसरा सवाल हो सकता है कि एम पावर क्या है, WHO का जो एम पावर नीति है, अभियान है, वो क्या है? तो तंबाकू के उपयोग पर नियंत्रण और उपयोग को हतोत्साहित करने का एक अभियान है। ठीक है, अब बात करते हैं इस रिपोर्ट का मुख्य तथ्य क्या क्या है। मुख्य तथ्य यह है कि पूरे दुनिया में धूम्रपान का जो प्रचलन था, यानी स्मोकिंग का, वो 2007 में 22.8% था, वो घट के 2021 में 17% रह गया। अब आप सोच रहे होंगे 2021 की क्यों बात कर रहे हैं 2023 में। देखिए, ये रिपोर्ट तो 2023 की है, लेकिन तमाम आंकड़ों को विश्लेषण करते करते इन्होंने 2023 कर दिया। 2021 तक का ये डेटा इन्होंने यहाँ पर इस रिपोर्ट में दिया है। और क्या बात है, तो स्मोकिंग करने वाले लोगों की संख्या में 30 करोड़ की कमी आई है। कब से? 2007 से 2021 के बीच में। और WHO के एम पावर उपयोग ने कम से कम 5.6 बिलियन लोगों को बचाया है, रक्षा की है। कम से कम एक एम पावर को लागू करने वाले देशों की संख्या 44 से बढ़कर 2022 में 151 हो गई है। तो ये सब महत्वपूर्ण बात है। अब और क्या बातें हैं, तो ये कहा गया इसमें कि हर साल तंबाकू संबंधित लगभग 87 लाख लोगों की मौत होती है दुनिया में। कितने? 87 लाख हर साल। और सेकेंड हैंड स्मोकिंग से 13 लाख लोगों की हर साल मौत होती है। सेकेंड हैंड स्मोकिंग का मतलब क्या हुआ? मतलब आप घर में रह रहे हैं, घर का एक सदस्य जो है वो सिगरेट पीने का आदी है और वो सिगरेट पी रहा है, धुआं फैला रहा है पूरे घर में, तो सेकेंड हैंड में कौन हो गए? आप उस घर के रहने वाले बच्चे, महिलाएं, जो बुजुर्ग, जो लोग सिगरेट नहीं पीते हैं, वो सब सेकेंड हैंड स्मोकिंग के दायरे में आ गए।
और वो या फिर आप किसी ऐसी जगह हैं जहां सिगरेट पिया जा रहा है और धुआं आपके तक पहुंच रहा है, तो सेकेंड हैंड स्मोकिंग हो गया। मतलब आप खुद स्मोकिंग नहीं करते हैं लेकिन दूसरे की वजह से आप इफेक्टेड हैं। उसकी वजह से हर साल देश में तेरह लाख लोगों की मौत होती है। हार्ट डिजीज के कारण जो चार लाख मौतें होती हैं उसमें सेकेंड हैंड स्मोकिंग जो है जिम्मेदार है। मतलब हार्ट अटैक से जो मौत होती है उसमें से चार लाख ये सेकेंड हैंड स्मोकिंग की वजह से होती है। बीस साल से कम उम्र के लगभग इक्यावन हज़ार बच्चों और किशोरों की मौत सेकेंड हैंड स्मोकिंग के दायरे में आने से होती है। इस रिपोर्ट में काफ़ी कुछ बताया गया है। इंडियन एक्सप्रेस ने काफ़ी डिटेल में इस पर बताया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। रिपोर्ट में भारत का जिक्र है कि भारत में लगभग 85 परसेंट सिगरेट पैकों पर आगे और पीछे दोनों तरफ स्वास्थ्य चेतावनियाँ लिखी होती है। कैंसर का फोटो लगाया होता है, जो कैंसर पीड़ित व्यक्ति हैं वो उसका विभत्स, ताकि लोग तब भी कुछ समझ सकें। और इस चेतावनी के मामले में जो लेबल पर जो चेतावनी सिगरेट पैक पर दिया जाता है तो उसमें टॉप टेन में इंडिया है। भारत ने ई सिगरेट पर काफ़ी पहले ही बैन लगाया हुआ है और शैक्षणिक संस्थानों पर और जो सार्वजनिक और स्वास्थ्य सुविधाएं हैं वहाँ पर सिगरेट पीने पर प्रतिबंध है। खासतौर पे इस रिपोर्ट में बेंगलुरु का जिक्र किया गया है कि वहाँ पर जो सैकड़ों अभियान चलाए गए, no smoking sign board display लगाया गया, स्मोकिंग और सेकेंड हैंड स्मोकिंग के धुएं से जो खतरे हैं उसके बारे में जो जागरूकता पैदा की गई उसमें काफ़ी प्रगति देखी गई है। ठीक है, तो महत्वपूर्ण बात है, इसलिए थोड़ा सा डिटेल मैंने बताया। और हाँ, अ, सरकार की ओर से, भारत सरकार की ओर से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पहल है तंबाकू को लेकर, तो राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम है। ठीक है, महत्वपूर्ण बात। WHO की ओर से ये रिपोर्ट आई है। WHO के डायरेक्टर जनरल कौन है? डॉक्टर टेड्रोस एडनोम घेब्रेयसस। मुख्यालय है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। स्थापना हुई थी 1948 में 7 अप्रैल को। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाँ, क्वेश्चन, विश्व नागासाकी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 9 अगस्त को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 9 अगस्त 1945 को नागासाकी शहर जो पोर्ट सिटी था, है पोर्ट सिटी, तो वहाँ पर परमाणु बम गिराया गया था और वो था प्लूटोनियम बम था। ठीक है, प्लूटोनियम पर आधारित ये परमाणु बम था। ये है नागासाकी वाला जो कि 9 अगस्त 1945 को गिरा था और ये 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिरा था। ठीक है, हिरोशिमा पर जो बम गिरा था उसका नाम था लिटिल बॉय, वो यूरेनियम बम था। और नागासाकी पर यानी 9 अगस्त को जो गिरा था, 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर, वो था प्लूटोनियम बम। ठीक है, हालांकि सब कुछ हम न्यूक्लियर बम ही कहेंगे, परमाणु बम ही कहेंगे।
ओके, तो फैटमैन था कहाँ पर? नागासाकी में फैटमैन गिरा था और हिरोशिमा पर लिटिल बॉय गिराया गया था। दो लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे। और ये दिवस इसलिए मनाया जाता है, दोनों दिवस, हिरोशिमा दिवस, हाँ, ये हिरोशिमा दिवस ये 6 अगस्त को और 9 अगस्त को नागासाकी दिवस इसलिए मनाया जाता है संयुक्त राष्ट्र द्वारा कि दुनिया में इस बात को लेकर लोग सचेत रहें कि परमाणु बमों का हश्र क्या होता है। अगला क्वेश्चन, विश्व के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 9 अगस्त को। दुनिया भर के लोगों को, जो स्वदेशी लोग हैं दुनिया भर में, उनके अधिकारों, उन सब के बारे में जागरूकता फैलाई जाए इसके लिए। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय भाला दिवस यानी नेशनल जेवलिन डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा सात अगस्त को। सात अगस्त को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन सात अगस्त 2021 को नीरज चोपड़ा ने भाला फेंककर यानी जेवलिन थ्रो करके गोल्ड मेडल जीता था ओलंपिक में। ओके, तो इसलिए इस दिन को एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी एएफआई ने राष्ट्रीय भाला दिवस के रूप में घोषित किया हुआ है। अगला क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? आंसर होगा सात अगस्त को। ठीक है, सात अगस्त को उनका निधन हो गया था अस्सी वर्ष की उम्र में, सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस को, नाइनटीन फोर्टी वन को। उनका जन्म हुआ था कब? सात मई अठारह सौ इकसठ को, सेवेंथ मई एटीन सिक्सटी वन को। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को टेस्ला ने मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी सीएफओ नियुक्त किया है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर? आंसर होगा वैभव तनेजा, भारतीय मूल के हैं और इससे पहले वो वहां पर चीफ अकाउंटिंग ऑफिसर थे, तो अब सीएफओ हो गए हैं। उन्होंने कॉमर्स ग्रेजुएट हैं वो, आ, दिल्ली यूनिवर्सिटी में उन्होंने नाइनटीन नाइन्टी सिक्स से नाइनटीन नाइन्टी नाइन तक बैचलर ऑफ कॉमर्स की डिग्री हासिल की थी और वो फिर वो सीए का कोर्स भी उन्होंने किया था पूरा, institute of chartered accountants of India से चार्टर्ड अकाउंटेंट की अकाउंटेंसी की पढ़ाई भी की थी उन्होंने। ओके, और टेस्ला के सीएफओ बने हैं, भारतीय मूल के हैं इसलिए ये क्वेश्चन है। टेस्ला की स्थापना हुई थी दो हज़ार तीन में। ठीक है, इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली बड़ी कंपनी है, इसके सीईओ हैं एलॉन मस्क। ओके, तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट Current Affairs. कैसा लगा कमेंट बॉक्स बता सकते हैं आप। और एक अपील है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को ज़रूर करें और बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सकेगा। शानदार Current Affairs ओके आपको बताएंगे हम। और हाँ, पिछले आठ महीने का यानी जनवरी से लेकर अब तक का दो हज़ार तेईस तक का Current Affairs आपने नहीं देखा, देखना ज़रूर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा। ओके, अब मिलते हैं कल ताज़ा तरीन कंटेंट के साथ। बाय।